Hello everyone, welcome to Study Cloud. आज हम देखेंगे 17 जुलाई के महत्वपूर्ण एमसीक्यू। तो चलिए इसे शुरू करने से पहले हम 20 प्रश्नों का क्विज देख लेते हैं, जिनमें हम पिछले कुछ दिनों के महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास करते हैं, जो हमारे रिवीजन के लिए काफ़ी ज़रूरी है। तो चलिए पहले क्विज देखते हैं 20 प्रश्नों का। हमारा पहला प्रश्न है, स्वतंत्रता सेनानी और पद्मश्री से सम्मानित हेमा भराली का निधन हो गया, वह किस राज्य से? दूसरा प्रश्न है, किस बैंक ने हम हार नहीं मानेंगे शीर्षक से एक गीत जारी किया है? तीसरा प्रश्न है, किस राज्य ने मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना की शुरुआत की है? मध्यान्ह भोजन राशन प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? मिड डे मील राशन प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? ब्राजील में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भारत के तटीय और समुद्री संसाधनों को बढ़ाने और सुरक्षित करने के लिए किस बैंक ने 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर का समर्थन दिया है? The room where it happened, a White House memoir, इस पुस्तक के लेखक कौन है? माइकल रॉबिन्सन, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वो किस खेल से जुड़े हुए थे? पीटर एबडन, जिन्होंने अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा कर दी, जिन्होंने संन्यास ले लिया, वो किस खेल से जुड़े हुए थे? बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कौन सा देश partnerships for affordable health care access and longevity पहल परियोजना के लिए भारत को तीन मिलियन डॉलर का लोन दे रहा है? गुट निरपेक्ष आंदोलन नन अलाइंड मूवमेंट का वर्तमान अध्यक्ष कौन सा देश है? नन अलाइंड मूवमेंट का अभी चेयरमैनशिप किस देश के पास है? के एस निसार अहमद, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वो किस भाषा के प्रसिद्ध कवि थे? आर्कटिक जलवायु की निगरानी के लिए कौन सा देश पहला आर्कटिका एम उपग्रह लॉन्च करेगा? 2020 UNESCO Guillermo Cano world press freedom prize के विजेता कौन है? बुजुर्गों की मदद के लिए किस राज्य के पुलिस ने संकल्प योजना शुरू की है? संदीप कुमारी, जिन्हें वाडा ने चार साल के लिए प्रतिबंधित किया था, वो किस खेल से जुड़ी हैं? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मुंबई स्थित सीकेपी कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड का लाइसेंस रद्द कर दिया है। इस बैंक का मुख्यालय किस शहर में है? किस कंपनी ने बॉलीवुड के साथ मिलकर आई फॉर इंडिया कॉन्सर्ट शुरू किया है? और बीसवां और आखिरी प्रश्न है, विश्व अस्थमा दिवस 2020 का विषय क्या है? इसका थीम क्या रहा? तो चलिए अब इसका आंसर देखते हैं। पहला प्रश्न था, स्वतंत्रता सेनानी और पद्मश्री से सम्मानित हेमा भराली, जिनका निधन हो गया, वो किस राज्य से थे? वो असम राज्य से थे, हेमा भराली। हम हार नहीं मानेंगे, ये गाना लॉन्च किया गया एचडीएफसी बैंक के द्वारा। किस राज्य ने मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना शुरू की? ये की गई हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा। मध्यान्ह भोजन राशन प्रदान करने वाला राज्य है मध्य प्रदेश। ब्राजील में भारत के नए राजदूत बने हैं सुरेश रेड्डी। भारत के तटीय और समुद्री संसाधनों को बढ़ाने और सुरक्षित करने के लिए वर्ल्ड बैंक ने भारत को 400 मिलियन डॉलर का समर्थन दिया है। वर्ल्ड बैंक के द्वारा, विश्व बैंक के द्वारा ये दिया गया है। The room where it happened, a White House memoir, इस पुस्तक के लेखक हैं जॉन बॉल्टन।
माइकल रॉबिन्सन, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वो फुटबॉल से संबंधित थे, वो फुटबॉल के खिलाड़ी थे। पीटर एबडन, जिन्होंने अपनी संन्यास की घोषणा कर दी, वो स्नूकर के खिलाड़ी थे। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का मुख्यालय है कुआलालंपुर। कौन सा देश partnerships for affordable health care access and longevity पहल परियोजना के लिए भारत को तीन मिलियन डॉलर का लोन दिया? ये दिया संयुक्त राज्य अमेरिका। अमेरिका के द्वारा ये भारत को तीन मिलियन डॉलर दिया गया। गुट निरपेक्ष आंदोलन, जिसे नॉन अलाइन मूवमेंट बोलते हैं, इसकी चेयरमैनशिप इस साल के लिए अजरबैजान के पास है। इसकी अध्यक्षता अजरबैजान करेगा। के एस निसार अहमद, जिनका निधन हो गया, वो कन्नड़ भाषा के प्रसिद्ध कवि थे, के एस निसार अहमद। आर्कटिक जलवायु की निगरानी के लिए कौन सा देश पहला आर्कटिका एम उपग्रह लॉन्च किया? ये किया गया रूस के द्वारा। 2020 UNESCO Guillermo Cano world press freedom prize के विजेता कौन है? ये हैं जिनेथ बडोया लीमा। बुजुर्गों के मदद के लिए किस राज्य में पुलिस ने संकल्प योजना शुरू की? ये की गई मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा, जहां के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान। संदीप कुमारी, जिन्हें वाडा ने चार साल के लिए प्रतिबंधित किया था, वो किस खेल से जुड़ी थी? वो डिस्कस थ्रो से संबंधित थी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मुंबई स्थित सीकेपी कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड का लाइसेंस रद्द कर दिया है, तो इसका मुख्यालय कहाँ है इस बैंक का? इस बैंक का मुख्यालय है मुंबई में। किस कंपनी ने बॉलीवुड के साथ मिलकर आई फॉर इंडिया कॉन्सर्ट शुरू किया? ये किया है फेसबुक ने। फेसबुक ने बॉलीवुड के साथ मिलकर आई फॉर इंडिया कॉन्सर्ट शुरू किया है। और विश्व अस्थमा दिवस, इसका विषय क्या था? इसका थीम था इस बार enough asthma deaths, enough asthma deaths. तो ये थे बीस प्रश्न, इनका क्विज था। अब चलिए हम देखते हैं 17 जुलाई के जो महत्वपूर्ण एमसीक्यूज हैं वो। तो इसमें हमारा पहला प्रश्न है, किस देश की सरकार ने सभी कंपनियों को हुआवेई द्वारा 5G नेटवर्क के लिए दिए गए सभी उपकरणों को हटा लेने का निर्देश दिया है? वही जो है ये मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग की कंपनी है और भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से बनाती है, जैसे मोडेम वगैरह बनाती है, लेकिन इसका जो मेन धंधा है वो है three G, four G, five G, six G, ये सब नेटवर्क का। तो ये ब्रिटेन को देने वाली थी, लेकिन ब्रिटेन की सरकार ने इसे मना कर दिया है। तो इसके कारण ब्रिटेन और चीन के रिश्ते भी थोड़े खराब हो गए हैं। तो ब्रिटेन ने 5G नेटवर्क के सभी उपकरणों को हटा लेने का निर्देश दिया है। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन, यहाँ के वित्त मंत्री हैं ऋषि सुनाक, और बोरिस जॉनसन जो है उनकी पार्टी है कंजर्वेटिव पार्टी। और ब्रिटेन में भारत की राजदूत कौन है? ये है गायत्री कुमार। और एक और बात ध्यान रखिए, वही कंपनी जो है इसने एक अपना अपना प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जिसका नाम है हारमोनी ओएस। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, देश का एकमात्र गोल्डन टाइगर जिसका नाम है काजी 106F, ये हाल ही में किस राष्ट्रीय उद्यान में देखा गया है? ये जो पिक्चर है ये फोटो ली गई है मयूरेश हेंड्रे के द्वारा, और ये देखा गया है काजीरंगा नेशनल पार्क में, जो कि असम में है। वहाँ पे ये देखा गया काजी 106F।
तो ये बात आप ध्यान रखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, चूँकि ये पहला गोल्डन टाइगर है जो देखा गया है काजीरंगा नेशनल पार्क में। काजीरंगा नेशनल पार्क है आसाम में, बांधवगढ़ नेशनल पार्क जो है वो है मध्य प्रदेश में, कान्हा टाइगर रिजर्व जो है ये भी है मध्य प्रदेश में, और जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है वो है उत्तराखंड में। अगला प्रश्न है, भारतीय मूल के पूर्व पुलिस प्रमुख चांद संतोखी को किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? इन्हें सूरीनाम के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है। ये बने हैं सूरीनाम के राष्ट्रपति चांद संतोखी। सूरीनाम की राजधानी है परामरीबो और सूरीनाम की मुद्रा है सूरीनाम डॉलर। अगला प्रश्न है, मिले जेदिनाक ने किस खेल से संन्यास लेने की घोषणा की है? ये फुटबॉल के खिलाड़ी थे जिन्होंने अब संन्यास लेने की घोषणा की है। ये ऑस्ट्रेलिया के फुटबॉल के खिलाड़ी थे। फुटबॉल की जो गवर्निंग बॉडी है उसे फीफा कहते हैं और फीफा वर्ल्ड कप जो 2022 वाला है वो कहाँ पे होगा? वो होगा कतर में। कतर की राजधानी है दोहा। अगला प्रश्न है, रक्षा मंत्रालय ने कितने साल से कम की भी सेवा देने वाले सशस्त्र बलों के कर्मियों के लिए अशक्त पेंशन की अनुमति दे दी है? ये किया गया है दस सालों से कम सेवा देने वालों के लिए। पहले जो दस साल की सेवा देते थे उन्हें ही इसकी सुविधा मिलती थी अशक्त पेंशन की, लेकिन अब दस साल से कम सेवा देने वालों को भी अशक्त पेंशन की सुविधा मिल सकेगी। चूँकि पहले दस साल तक सेवा करने वालों को ही मिलती थी, लेकिन अब ये दस साल से कम सेवा देने वालों को भी मिल पाएगी अशक्त पेंशन। और रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह और जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है लखनऊ। देश का पहला केबल रेल पुल अंजी खाद पुल भारतीय रेलवे किस जगह बना रहा है? ये जो है, ये अंजी खाद पुल भारत का पहला केबल रेल पुल ये बन रहा है जम्मू कश्मीर में। ये जम्मू कश्मीर में बन रहा है और ये जोड़ेगा कटरा को ऋषि जगह से, कटरा को ऋषि से जोड़ेगा जम्मू कश्मीर में। इसे बना रहा है कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन और इसकी लागत है लगभग चार सौ अंठावन करोड़ रुपए। अगला प्रश्न है, स्पोर्ट्स अड्डा ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? स्पोर्ट्स अड्डा ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है ब्रेटली को, जो कि ऑस्ट्रेलिया के पूर्व तेज गेंदबाज हैं। ब्रेटली वो बने हैं स्पोर्ट्स अड्डा के ब्रांड एम्बेसडर। अगला प्रश्न है, नीला सत्यनारायण जिनका हाल ही में निधन हो गया कोरोना वायरस के कारण से, ये किस राज्य की पहली महिला चुनाव आयुक्त थी? ये पहली महिला इलेक्शन कमिश्नर थी। ये थी महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र राज्य की ये पहली महिला चुनाव आयुक्त थी नीला सत्यनारायण, जिनका हाल ही में कोरोना वायरस के कारण निधन हो गया। एलिस फकफक ने किस देश के प्रधानमंत्री के पद से अपना इस्तीफा दे दिया है? एलिस फकफक ने ट्यूनिसिया देश के प्रधानमंत्री के पद से अपना इस्तीफा दे दिया है। अगला प्रश्न है, रेलवे की किस कोच फैक्ट्री ने कोरोना वायरस से लड़ने के लिए एक पोस्ट कोविड कोच विकसित किया है? ये किया गया है कपूरथला फैक्ट्री के द्वारा। इसमें इसने एक स्पेशल कोच बनाया है जिससे कोरोना वायरस कम फैलेगा, इसमें इसके स्प्रेड को कंट्रोल किया जा सकेगा। तो ये बनाया है कपूरथला की फैक्ट्री ने, जो कि पंजाब में है। और कुछ दिनों पहले ही कपूरथला फैक्ट्री ने एक वेंटिलेटर भी बनाया था जिसका नाम है जीवन।
भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने किस कंपनी के साथ हवाई अड्डे के कारोबार में उभरते वैश्विक बाजारों को टैप करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो ये किया है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने, ये किया है बीईएल बेल के साथ, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। इसमें भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने बीईएल बेल के साथ पार्टनरशिप की है और एक समझौता ज्ञापन साइन किया है। तो इसमें एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन है? ये हैं अरविंद सिंह और सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं हमारे हरदीप सिंह पुरी और एयर इंडिया के चेयरमैन हैं राजीव बंसल। अगला प्रश्न है, कोयला मंत्रालय खनन योजना पोर्टल को किस वेबसाइट से जोड़ने की योजना बना रहा है? तो ये कोयला मंत्रालय योजना बना रहा है परिवेश वेबसाइट से जोड़ने के लिए। कोयला मंत्रालय खनन योजना पोर्टल को चाहता है परिवेश वेबसाइट से जोड़ दिया जाए। ये परिवेश नाम की वेबसाइट जो है, इसका निर्माण क्यों हुआ था? इसका निर्माण हुआ था ताकि पर्यावरण संबंधी क्लियरेंस जो है वो आसानी से मिल सके कोयले के खदानों में खनन के लिए। और हमारे कोयला मंत्रालय के मंत्री हैं प्रहलाद जोशी, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है धारवाड़, कर्नाटक। अगला प्रश्न है, भारत और भूटान ने पश्चिम बंगाल के किस शहर और भूटान के पसाखा शहर के बीच एक नया व्यापार मार्ग खोला है? तो ये खोला गया है जयगांव जयगांव जगह और भूटान के पसाखा शहर के बीच में। ये व्यापार मार्ग खुला है पश्चिम बंगाल के शहर जयगांव को भूटान के शहर पसाखा से जोड़ने के लिए। अगला प्रश्न है, किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को फिर से शुरू करने के लिए एयर बबल्स समझौता करने का फैसला किया है? ये फैसला लिया गया है इंडिया के द्वारा। एयर बबल्स जो है, एयर बबल्स का मतलब ये हुआ कि कोरोना वायरस से आपसी बचाव के लिए यदि दो देश एयर बबल्स बनाते हैं तो वे आपस में एक दूसरे देश में यात्रा कर सकते हैं, वहाँ के यात्री। इसमें कोई तीसरा देश यात्रा नहीं कर सकता है, तीसरे देश के नागरिक यहाँ यात्रा नहीं कर सकते हैं, जो कि एयर बबल का हिस्सा नहीं है। तो इसमें भारत ने अपने मित्र देशों के साथ एयर बबल का निर्माण कर रहा है, जैसे फ्रांस के साथ और जर्मनी के साथ। अगला प्रश्न है, कथित बिटकॉइन घोटाले में दुनिया के कुछ शीर्ष व्यापारियों, राजनेताओं और मशहूर हस्तियों का कौन सा सोशल मीडिया अकाउंट हैक करके लोगों से ठगी की गई? तो इसमें इन लोगों के ट्विटर अकाउंट को हैक कर लिया गया। बड़े बड़े व्यापारियों, राजनेताओं और मशहूर हस्तियों के ट्विटर अकाउंट को हैक कर लिया गया। ट्विटर के सीईओ हैं जैक डॉर्सी और भारत के लिए ट्विटर के हेड हैं महेश, मनीष माहेश्वरी मनीष माहेश्वरी। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र की एक रिपोर्ट के अनुसार एक दशक में भारत में कुपोषित लोगों की संख्या में कितने मिलियन की गिरावट आई है? तो ये गिरावट आई है 60 मिलियन की 60 मिलियन की गिरावट आई है। पहले कुपोषितों की संख्या थी लगभग 250 मिलियन, यानी कि 25 करोड़ लोग, जो कि अब घटकर हो गई है लगभग 190 मिलियन, यानी कि 19 करोड़। तो इसमें 60 मिलियन की गिरावट आई है, लगभग 6 करोड़ की गिरावट आई है। तो ये अब 25 करोड़ से घटकर 19 करोड़ हो गई है, जो कि फिर भी बहुत ज़्यादा है। अभी भी भारत में 19 करोड़ से ज़्यादा लोग कुपोषित हैं। तो ये गिरावट आई है 60 मिलियन की।
अगला प्रश्न है, उस भारतीय का नाम बताइए जिसे US India Business Council Global Leadership Award 2020 दिया जाएगा। तो ये अवार्ड दो लोगों को वैसे दिया जाएगा, लेकिन भारतीय के पूछा गया है तो भारतीय में ये मिलेगा एन चंद्रशेखरन को, जो कि टाटा ग्रुप के चेयरमैन है, और दूसरे जो हैं वो हैं जिम टेस्लेट, जो कि अमेरिका के हथियार बनाने वाली कंपनी लॉकहेड मार्टिन के सीईओ हैं। तो ये दो लोगों को मिलेगा, लेकिन भारत में पूछा गया है तो ये एन चंद्रशेखरन को मिलेगा, जो कि टाटा ग्रुप के चेयरमैन हैं। ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड 2020। अगला प्रश्न है, कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने किस देश के साथ दो स्वायत्त इलेक्ट्रिक घाट ऑटोनोमस इलेक्ट्रिक फेरीज के निर्माण और आपूर्ति के लिए अनुबंध किया है? तो ये कोचिन शिपयार्ड ने किया है नॉर्वे के लिए। कोचिन शिपयार्ड इलेक्ट्रिक फेरी बनाएगा नॉर्वे के लिए। नॉर्वे की राजधानी है ओस्लो, और नॉर्वे के एक बहुत ही प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी हैं जिनका नाम है मैग्नस कार्लसन, जो कि वर्ल्ड चेस चैंपियन है। तो ये थे 17 जुलाई के महत्वपूर्ण एमसीक्यूज। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएंगे और आपकी तैयारी में मदद हो पाएगी। तो लाइक ज़रूर कर दे वीडियो को और सब्सक्राइब और शेयर भी करना ना भूलें। Thank you so much, keep supporting Study Cloud.